रासायनिक बल गतिकी के इस वीडियो में हम शून्य कोटि अभिक्रिया के वेग नियतांक व अर्ध आयु काल की गणना करेंगे। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया किसे कहते हैं कि वह रासायनिक अभिक्रियाएं जिनका वेग अभिकारक की सांद्रता के शून्य घात के समानुपाती होता है या जिनका वेग अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है, वो शून्य कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। जैसे मान लो कोई अभिक्रिया है ए और वो क्या बना रही है दोस्तों, वो उत्पाद बना रही है। ये अभिकारक अभिक्रिया कर रहे हैं और आपस में क्या बना रहे हैं, उत्पाद बना रहे हैं। तो टी समय पर, टी समय पर अभिक्रिया का वेग क्या होगा, वेग क्या होता है, अभिकारक की सांद्रता के समानुपाती। और यहाँ देखिए दोस्तों, अभी शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए अभिकारक की सांद्रता कितनी होगी, शून्य घात के समानुपाती होती है। तो अभिक्रिया का वेग हमारे पास क्या निकल के आएगा, dx upon D T proportional to C, C की घात जीरो। सी मने सांद्रता और शून्य घात के समानुपाती, क्योंकि, क्योंकि एक ऐसी अभिक्रिया है, शून्य कोटि की अभिक्रिया है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों यहाँ पर x जो है, यहाँ पर x जो है, x t समय पर, t समय पर अभिकारक की अपघटित मात्रा है, अपघटित मात्रा है। आगे निकालते हैं हम, जब हम इस प्रोपोर्शनल को हटाएंगे तो इसके लिए एक नियतांक निकल के आएगा जिसे हम वेग नियतांक कहते हैं। तो dx बरोबर dt, इस प्रोपोर्शनल को हटाने पर के सी की घात क्या आ जाएगी दोस्तों, जीरो, जिसके ऊपर जीरो घात लगी हुई हो उसका मान कितना होता है, एक। तो दोस्तों dx बट्टा dt बरोबर निकल के आएगा, dx बरोबर निकल के आएगा के, इसको हम समीकरण नंबर एक दे देते हैं। ठीक है दोस्तों, शून्य शून्य कोटि अभिक्रिया का वेग स्थिर रहता है। शून्य कोटि अभिक्रिया का अभिक्रिया का जो वेग है दोस्तों वो क्या रहता है, स्थिर रहता है। हमें यहाँ पर dx निकालना है तो dx बरोबर निकल के आ जाएगा के dt और समीकरण आ जाएगा दो। अब हम क्या करेंगे, इस समीकरण का दोनों ओर समाकलन करेंगे। तो समीकरण दो का दोनों ओर समाकलन करने पर, दोनों ओर समाकलन करने पर यह आएगा दोस्तों हमारे पास dx बरोबर के dt। ठीक है दोस्तों, जो dx है उसका जो समाकलन होता है वो x होता है, और जो ये k dt है दोस्तों इसका समाकलन होगा के टी प्लस आई। ये शून्य कोटि अभिक्रिया का समाकलन है, तो के dt के लिए हमारे पास निकल के आ जाएगा के टी प्लस आई। इसको हम समीकरण दे देते हैं दोस्तों। यहाँ पर जो आई है दोस्तों, आई बरोबर समाकलन नियतांक, सीधी रेखा का समीकरण निकल के आता है। आई बरोबर क्या है, समाकलन नियतांक। यहाँ पर दोस्तों समीकरण दो में, दो में t बरोबर जीरो हो तो x बरोबर भी कितनी होगी, जीरो। t समय जीरो समय पर अपघटित उत्पा-, अपघटित अभिक्रिया अभिकारक की मात्रा भी कितनी होगी, जीरो। ये मान जो है दोस्तों इसको दे देते हैं तीन और इसको हम समीकरण दो में रख देते हैं। समीकरण तीन का मान समीकरण दो में रखने पर क्या निकल के आएगा, यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, x बरोबर कितना हो जाएगा, जीरो बरोबर k into zero plus I, तो i बरोबर निकल के आएगा दोस्तों जीरो। इसको हम समीकरण दे देते हैं चार। इस समीकरण चार का मान इस समीकरण दो में रखने पर हो समीकरण चार का मान समीकरण दो में रखने पर, तो देखिएगा दोस्तों समीकरण चार में i बरोबर कितना है, जीरो, तो समीकरण दो क्या है, x बरोबर के टी प्लस आई, तो x बरोबर के टी प्लस आई का मान कितना आया, जीरो, तो x हमारे पास क्या निकल के आएगा, के टी। हमें क्या निकालना है, वेग स्थिरांक k का मान ज्ञात करना है। k को हम इधर लाएंगे, ये निकल के आएगा x बटे टी, और ये होता है दोस्तों शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए वेग नियतांक। ये दोस्तों शून्य कोटि अभिक्रिया का वेग नियतांक है, क्रिया का वेग नियतांक। बात करेंगे हम शून्य कोटि अभिक्रिया के अर्धायु काल की, या इससे पहले हम शून्य कोटि अभिक्रिया की सांद्रता की विमा देख लेते हैं या इसकी इकाई निकालते हैं।
शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए हमारे पास निकल के आएगा के बरोबर एक्स बटा टी। एक्स क्या है? सांद्रता है, और टी क्या है? समय। तो के बरोबर था एक्स बटे टी। एक्स क्या है दोस्तों? सांद्रता, और टी क्या है? समय। इसकी इकाई मैंने अगले वाले वीडियो में डाल के निकाली थी। सांद्रता क्या होती है दोस्तों? सांद्रता होती है मोल अपॉन लीटर बटे समय के लिए हम क्या लिखते हैं? सेकंड। तो ये निकल के आएगी mole litre minus one second minus one. ये होती है शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए इकाई। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं हम शून्य कोटि अभिक्रिया के अर्धायु काल की। शून्य कोटि अभिक्रिया का अर्धायु काल ज्ञात करने से पहले हमारे पास शून्य कोटि अभिक्रिया का वेग नियतांक निकल के आया था। शून्य कोटि अभिक्रिया का जो वेग नियतांक का जो मान हमारे पास निकल के आया था वो था के बरोबर एक्स बटे टी। हमें क्या ज्ञात करना है? अर्धायु काल ज्ञात करना है, यानी टी ज्ञात करना है। तो हम टी को इधर ले आएंगे लेफ्ट हैंड साइड की ओर, तो हमारे पास निकल के आएगा एक्स बटे के। अब हमारे पास अर्धायु काल है तो देयरफॉर टी बरोबर कितना हो? टी हाफ हो। तो अर्धायु काल में जो विघटित होने वाले पदार्थ की मात्रा है वो भी कितनी होगी? एक बटे दो आदि हो जाएगी। ये मान हम यहाँ रखेंगे तो हमारे पास निकल के आएगा टी हाफ बरोबर ए बटे टू के। ये होता है शून्य कोटि अभिक्रिया का अर्धायु काल, या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि जो शून्य कोटि अभिक्रिया का अर्धायु काल है दोस्तों वो प्रोपोर्शनल होता है पदार्थ की मात्रा के या अभिकारक की मात्रा के। तो ये होती है शून्य कोटि अभिक्रिया का अर्धायु काल। जब हम ग्राफ खींचेंगे कि एक्स और टी में दोस्तों, जब हम ध्यान रखिएगा, जब हम अर्धायु काल और प्रारंभिक सांद्रता में ग्राफ खींचते हैं तो ये एक सीधी रेखा आता है। तो ये होती है शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक और अर्धायु काल की गणना। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।